Vande Bharat Express 2019 में लॉन्च हुई थी और इन पांच सालों में टोटल 15 vande bharat है। और इसको कंपेयर करूं राजधानी और शताब्दी से तो राजधानी एक्सप्रेस 1969 में आई थी और इन 54 इयर्स में सिर्फ 25 राजधानी एक्सप्रेस India में चलती है। वही बात करें शताब्दी एक्सप्रेस 1988 में शुरू हुई थी और आज के समय में 21 शताब्दी एक्सप्रेस यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। India में इसी साल 75 vande bharat चलाने का प्लान है, मतलब 15 तो ऑलरेडी चल गई है, 6 और ऑलरेडी प्लान है और 75 भी चलने वाली है। इसके साथ ही कहा गया कि आने वाले कुछ सालों में 400 से ज्यादा vande bharat यहां पर चलेंगे। लेकिन vande bharat को लेकर इतनी ज्यादा हाइप यहां पर क्यों है, क्या है इस ट्रेन में ऐसा खास, यह पता लगाने के लिए रिसेंटली मैं India की Fastest Vande Bharat में ट्रेवल किया था। देखो, मैंने ट्रेन को एक्सपीरियंस किया, उसके बाद ट्रेन के बनाने की कहानी आपको सुनी तो काफी ज्यादा इंस्पायरिंग लगी। मतलब ट्रेन के अंदर research and development, testing, trial सब कुछ करने में इन्हें सिर्फ 18 मंथ्स का टाइम लगा था और 18 मंथ्स में इन्होंने India की पहली मॉडर्न रेल को डिलीवर किया था और शायद इसीलिए इसे Train 18 कहा जाता है। अगर vande bharat की बात करें तो ये India की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन है और सेमी हाई स्पीड ट्रेन का मतलब होता है कि यहाँ पे जो स्पीड होती है 180 किलोमीटर पर आवर तक टच की जा सकती है। हालांकि देखा तो semi high speed train India में नई नहीं है। जिसकी बात करें India की फास्टेस्ट ट्रेन गतिमान एक्सप्रेस, लेकिन vande bharat को ऐसी कौन सी चीज यहां पर इसे अलग बनाती है? पहली बात, ये एक रेगुलर ट्रेन नहीं है, ये एक मॉडर्न ट्रेन है और इस ट्रेन को देखने का जो कंसेप्ट आया था यह आया था 2017 में और उस टाइम पे पूरे Indian Railway ये सोचने में लग गया था कि ये ट्रेन हम इतनी जल्दी कैसे डिलीवर करेंगे। और उस समय तो काफी सारे एग्जीक्यूटिव्स जो थे रेलवे के वो तो बाहर गए, यूरोप गए, जर्मनी गए और उन्होंने देखा कि ये ट्रेन का डिजाइन अच्छा है और इस ट्रेन को हम इंपोर्ट करके ले आते हैं और जर्मनी यूरोप में जो ट्रेन चल रही है ना उसे हम India में चला लेते हैं कि बाहर से India में अगर लेकर आएंगे तो चीज काफी ज्यादा महंगी हो जाएगी। और जिस चीज के आज के समय हम बात करते हैं मेड इन India, आत्मनिर्भर भारत, ये सबका कोई सेंस बनेगा नहीं। और उसके बाद डिसाइड किया गया कि ये ट्रेन को India में डिजाइन और डेवलप किया जाएगा और ये ट्रेन बनाई गई Integral Coach Factory Chennai के अंदर। उस जमाने में उनके जनरल मैनेजर थे Sudhanshu Mani, जो कि इस ट्रेन के प्रोजेक्ट के यहां पर हेड थे और उन्हीं की गाइडेंस के अंदर ये ट्रेन यहां पे बनी गई। देखो, वो और उनकी टीम ने बहुत ही जबरदस्त यहां पर काम किया और ऐसे टाइम में उन्होंने ऐसी चीज डिलीवर कर दी जिसमें कोई सोच नहीं सकता था। मतलब 2017 के मिड में इनके पास प्रोजेक्ट आया और ट्रेन को डिलीवर करना था 2019 में और 2018 में इनका रिटायरमेंट था Sudhanshu Mani जी का और उन्होंने ये फैसला कि मैं रिटायर होने से पहले ट्रेन कंप्लीट करके जाऊंगा और India को ये ट्रेन देकर जाऊंगा। और सरप्राइजिंगली दिसंबर 2018 तक उन्होंने इस ट्रेन को यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। लेकिन बात की जाए तो ये जो ट्रेन जो पहले आई थी ये थी vande bharat 1.0। India में जो दूसरी ट्रेन थी उसमें बीच में डिफरेंस क्या है? देखो, इससे पहले यहां पर क्या होता था कि ट्रेन के अंदर कोचेस होते थे, डब्बे आपके, और ट्रेन के आगे लोकोमोटिव यानी कि ट्रेन का इंजन हुआ करता था। अब जितने डब्बे लगाने उतने डब्बे लगाओ, आगे एक इंजन लगाओ और गाड़ी को चलाओ। इस तरीके से पूरी ट्रेन को यहाँ पे बनाया गया था। लेकिन जो पूरी Vande Bharat Express है ना, इसकी खास बात यह है कि इंजन से लोकोमोटिव है ट्रेन का ही पार्ट है और ट्रेन को इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि सारी की सारी चीजें ट्रेन के अंदर ही रहो, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि अलग अलग हिस्से जोड़ के ट्रेन को यहाँ पे बना दिया। ये ट्रेन की सबसे बड़ी खास बात थी। इसके साथ ट्रेन की अगली खास बात है कि जब ट्रेन का ट्रायल और टेस्ट रन किया गया तब इस ट्रेन ने 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को यहाँ पे अचीव किया था। हालांकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ट्रेन इस समय 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर India में कहीं भी ऑपरेट नहीं होती, ये सिर्फ ट्रायल और टेस्टिंग के अंदर थी। इस समय India का अगर मैं फास्टेस्ट रूट देखूं तो वो है आगरा से दिल्ली के बीच, जिसके अंदर दिल्ली भोपाल के बीच जो Vande Bharat Express चलती है ना, ये ट्रेन India की फास्टेस्ट ट्रेन में से आती, जो कि अपनी जो टॉप स्पीड जो अचीव करती है वो अचीव करती है 160 किलोमीटर। और जो आगरा से दिल्ली का ट्रैक है, इसी ट्रैक में जो India की फास्टेस्ट ट्रेन है गतिमान एक्सप्रेस, वो भी 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड अचीव करती है। जब ट्रेन का प्रोजेक्ट इन्हें दिया गया था तो कहा गया था कि आपको दो ट्रेनें यहां पर बनानी है और दोनों ट्रेन के लगभग 200 करोड़ थे। लेकिन ऐसा मैंने सुना है कि एक ट्रेन को बनाने की कीमत जहां पहले 100 करोड़ रखी गई थी, इस ट्रेन को उन्होंने कम पैसों में डिलीवर कर दी, यानी कि 97 करोड़ में एक ट्रेन यहां पर इन्होंने दे दी। उसके बाद ट्रेन को काफी ज्यादा चलाया गया, काफी रियल लाइफ टेस्टिंग हुई इसकी, और उसके बाद जाके अब डिसाइड किया कि इस ट्रेन को हम मास प्रोड्यूस करेंगे और पूरे India में अब चलाएंगे। इसी साल जो Vande Bharat Express होती है ना, यहाँ पे शताब्दी और राजधानी से ज्यादा चलने वाली है और कुछ सालों में तो India में सबसे ज्यादा चलने वाली ट्रेन बनने वाली है। लेकिन बात आती है कि इस ट्रेन को इतनी जल्दी तो उन्होंने बना लिया था यहाँ पे, लेकिन देखा जाए तो जो पहली Vande Bharat Express थी ना, इसके अंदर 80 टू 85% जो कंपोनेंट लगे थे वो ही इंडियन थे। 10 से 15% कुछ ऐसी चीजें थी जो बाहर से लेकर आए थे, क्योंकि उस जमाने में India के अंदर सारी चीजें अवेलेबल नहीं थी। जैसे की बात करें, जो टायर्स होते हैं वो यूक्रेन से लाए थे, जो सीट्स होती है वो स्पेन से लेकर आए थे। पहली Vande Bharat 1.0 थी, क्योंकि उसके सक्सेसफुल होने के बाद इन लोगों ने यहाँ पे Vande Bharat 2.0 बनाई, जो पहले से ज्यादा बेटर ट्रेन थी, पहले से ज्यादा फास्ट थी, पहले से ज्यादा फीचर रिच थी और पहले से ज्यादा मेड इन India थी। क्या आप लोगों को पता है कि उसका जो पिकअप होता है यहाँ पे जापान की बुलेट ट्रेन से भी ज्यादा है। बुलेट ट्रेन को यहाँ पे 0 टू 100 की स्पीड अचीव करने के अंदर 55 सेकंड लगते हैं, लेकिन Vande Bharat ये चीज अचीव कर सकती है सिर्फ 52 सेकंड्स के अंदर। एक खास बात बता सकता हूं आपको, शुरुआत में जब ये लोग ट्रेन बना रहे थे ना, तब इन्होंने ये सोच के इस ट्रेन को नहीं बनाया था इन्हें यहाँ पे इन्हें फास्ट ट्रेन बनानी है। इन्होंने सोचा था इन्हें एक लग्जरी कार बनानी है, लेकिन लग्जरी कार बनाने के लिए इनके पास जो चीजें, जो रिसोर्सेज थे वो थे नहीं। तो इन्होंने क्या किया कि बाहर से कंसल्टेंट्स को बुलाया, उनकी मदद ली जाए कि इस ट्रेन को यहाँ पे हम कैसे बनाएं और अंदर एक लग्जरी एक्सपीरियंस यहाँ पर हम कैसे दें। लेकिन इस बात का यहाँ पे ध्यान रखा गया कि जितने भी आईपीज होते हैं वो सारे के सारे India के पास रहे और कुछ भी ऐसी चीज नहीं हो जो बाहर से लेकर आए। और इनका पूरा प्लान था कि अभी तो हम इनकी यहाँ पे मदद ले रहे हैं ट्रेन के डिजाइन में, डेवलपमेंट में, लेकिन आगे चल के इनकी जरूरत पड़ेगी नहीं और पूरी की पूरी चीज हम India में खुद ही बना ले। और आज के समय जो Vande Bharat चलती है वो इसी फिलोसफी पर है। लेकिन यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग बात है, Vande Bharat को यह सोच के बनाया गया था कि इसकी ऑपरेशनल और मेंटेनेंस कॉस्ट कम से कम है, यानी कि अच्छी ट्रेन तो हमने बना ली, लेकिन जब इतनी महंगी इतनी बड़ी ट्रेन यहाँ पे बना रहे तो उसको मेंटेन करने का भी खर्चा आएगा, वो यहाँ पे कम से कम रहे, इसको ऑपरेशनल कॉस्ट यहाँ पे कम से कम रहे, यहाँ तक कि इसको लिमिटेड बजट में भी बनाया, प्लस इसको इस तरीके से बनाया कि पहले से ज्यादा एफिशिएंट हो, यानी कि रीजनरेटिव ब्रेकिंग जो रहती है ट्रेन के अंदर उसको 30 परसेंट और बेटर किया गया। जो Vande Bharat टू आई थी, उसका एसी 15 परसेंट लेस पावर कंज्यूम करे। इवन यहाँ पर Vande Bharat टू में जो वेट होता है ट्रेन का, वो भी कम किया गया। 430 टन था पहली Vande Bharat का, सेकंड जनरेशन में इसको 392 टन कर दिया गया। इस ट्रेन को यहाँ पे पहले से ज्यादा सेफ भी बनाया गया। Train collision and avoidance system भी देखने को मिलता है, यानी कि आपकी ट्रेन यहाँ पे चल रही है, आगे रेड लाइट है, ड्राइवर ने ब्रेक नहीं मारा, ये ट्रेन ऑटोमेटिकली गाड़ी को स्लो करके ब्रेक लगा दे रही है। इसके साथ ही मान लीजिए गलती से सामने एक और ट्रेन आ गई, ये ट्रेन ऑटोमेटिकली उसको डिटेक्ट करके ब्रेक लगा सकती है। ऐसे कुछ स्मार्ट फीचर डाले गए जो कि सेफ्टी के हिसाब से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्रेन को चलते समय जब वाइब्रेशन आती वो भी कम कर दी गई। मैं अपना खुद का एग्जांपल बताता हूँ। मैंने यहाँ पे गतिमान एक्सप्रेस में ट्रेवल किया और जब 160 किलोमीटर की स्पीड पे चलती है ना, तो लिटरली अगर आप उसमें चल रहे हैं ना, तो ऐसे ऐसे आप हिलते तो रहेंगे यहाँ पे, वहां पे थोड़ा बैलेंस करने में थोड़ी दिक्कत तो आती है। लेकिन Vande Bharat जब चलती है तो पता ही नहीं लगता कि ट्रेन यहाँ पे चल रही है, इतनी जल्दी एक्सेलरेट होती है और ट्रेन इतनी स्टेबल चलती है, वाइब्रेशंस नहीं होते। इस चीज पे इन्होंने काम किया है। ऐसा लगता है कि सस्पेंशन और बाकी सारी चीजें काफी ज्यादा एडवांस है। और ओवरऑल जो Vande Bharat के अंदर जो शोर आता है, जो नॉइस लेवल होते हैं, वो भी काफी ज्यादा कम है। ऐसा लगता ही नहीं कि आप एक ट्रेन में ट्रेवल कर रहे हो। ओवरऑल जो जर्नी रहती है ना, इसकी कंफर्टेबल है as compare to airplane. Aeroplane से तो ज्यादा अफोर्डेबल है ही, उनसे ज्यादा कंफर्टेबल है, उनसे ज्यादा लग्जरियस एक्सपीरियंस भी दे सकता है और उसके फ्रैक्शन ऑफ प्राइस के अंदर। इसके अलावा बाकी सारी चीजें तो हैं, automatic doors का होना, सीट्स का रोटेट हो जाना, या फिर यूएसबी टाइप सी पोर्ट का देना जिसके थ्रू आप चार्जिंग कर सकते हैं। ये काफी सारे कॉस्मेटिक चीजें उन्होंने यहाँ पर करी थी। लेकिन बात करें तो कहानी यहाँ पे खत्म नहीं होने वाली। इसके बाद मिनी Vande Bharat टू को भी बनाने का प्लान, जिसको बनाने की कीमत सिर्फ 65 करोड़ आएगी और ये ट्रेन सिर्फ उन रास्तों पे चलेगी जहां पे सिर्फ चार से पांच घंटे की दूरी रहती है। इसके बाद यहाँ पे मेट्रो Vande Bharat चलाने का भी प्लान है, जिसकी स्पीड 130 किलोमीटर रखी जाएगी और ये उन सिटीज को कवर करेगी जो लगभग 100 किलोमीटर के अंदर आती है। लेकिन अब एक सवाल आता है कि गाड़ी हमारी इतनी ज्यादा फास्ट चलती है 180 किलोमीटर की स्पीड पे, तो इसे 180 किलोमीटर पे चलाते क्यों नहीं है? क्योंकि देखा जाए तो India में जो ट्रैक्स है वो अभी समय रेडी नहीं है और अभी भी India में मेजॉरिटी ट्रैक 100 130 तक को सपोर्ट करते हैं और एक ही ट्रैक है जो 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड के लिए डिजाइंड है, उसके अंदर स्टेबल है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आने वाले समय में हम कभी 180 या 200 किलोमीटर की स्पीड अचीव नहीं कर पाएंगे। फ्यूचर में Vande Bharat के और भी वर्जन आने वाले हैं जिसके अंदर Vande Bharat 3.0 होगी। इसकी खास बात होगी कि 180 से 200 की स्पीड को भी अचीव करेगा। प्लस अभी Vande Bharat के अंदर जहां पे चेयर कार देखने को मिलती है, इसमें स्लीपर क्लास आने वाली है, जिससे लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल और भी ज्यादा कंफर्टेबल हो जाएगा। और तो और Vande Bharat 4.0 की भी बात यहाँ पे चल रही है जो 2026 में डिलीवर होगी, जो कि India की पहली हाई स्पीड ट्रेन भी हो सकती है जिसके चलाने की स्पीड 200 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा हो। और कहा जा रहा है कि ये India का एक बुलेट ट्रेन को यहाँ पे जवाब होगा। बेसिकली ये ट्रेन 2026 में आने वाली है और कहा जाता है कि ये ट्रेन चलेगी मुंबई से अहमदाबाद के बीच और इसके लिए इंडियन रेलवे ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन कर रही है स्पेशल ट्रैक का, मतलब स्पेशल पटरियां बिछा रही है, यानी कि बुलेट ट्रेन का जो सपना रहता है वो हमें vande bharat यहां पर देने वाली है। vande bharat 3.0 से ट्रेन को इस तरीके से डिजाइन किया जाएगा जिसके बाद इस ट्रेन की जो लाइफ होगी वो होगी 35 इयर्स तक की, यानी कि लंबे समय तक इस ट्रेन को यहाँ पे चलाया जा सकता है। देखो ये कुछ ऐसी चीजें जो India वालों ने यहाँ पे डेवलप करी थी और इन सब चीजों के बारे में बाहर किसी ने सोचा ही नहीं था। और यही एक रीजन है कि आज के समय बात चल रही है vande bharat को एक्सपोर्ट करने की। साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज और साउथ अमेरिकन कंट्रीज ने इंटरेस्ट दिखाया कि vande bharat को हम इंपोर्ट करके अपनी कंट्री के अंदर चलाएं। लेकिन बात है कि vande bharat का एक्सपोर्ट तब तक नहीं किया जाएगा जब तक India में टोटल 475 vande bharat का जो ऑर्डर मिला है ना वो पहले कंप्लीट नहीं हो जाता। यानी कि पहले India में हम अच्छे तरीके से चलाएंगे, उसके बाद अगर जरूरत लगी तो हम इसे बाहर दूसरे देशों को बेचेंगे, जिसके बारे में बोला गया कि वो चीज भी 2026 के बाद यहाँ पे शुरू होगी। और जब से vande bharat train आई है ना India में, तो ग्लोबल लेवल पे जो ट्रेन के मैन्युफैक्चरर्स है ना उनके बीच में भी एक तरह से हड़कंप सही मच गया था, क्योंकि वो भी देख के हैरान हो गया कि India ने इतने कम टाइम में ऐसी ट्रेन कैसे यहाँ पे डेवलप कर ली। और देख के काफी अच्छा लगता है कि India में भी मॉडर्न ट्रेन का जो जमाना है वो आया है। बाय the way मेरा भी आप लोगों से सवाल है, आप लोगों ने कभी vande bharat को एक्सपीरियंस किया या करने वाले हो तो ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलो, अपना एक्सपीरियंस नीचे शेयर कर सकते हो। और यहाँ पे कुछ और वीडियोस हैं उनको भी जाके आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.